मुंबाई एयरपोर्ट पर बड़ा हाथसा होने से बचा एक साथ दो फ्लाइट हुई लेंड और टेक आउट घटना का वीडियो शोशल मीडिया पर हो रहा वायर खबर मुंबाई से है जोहाँ एयरपोर्ट पर बड़ा हाथसा होने से बचा है वहीं बताते चलें कि एरपोर्ट पर एक ही रन्वे पर एक ही समय पर दो विमान आ गए एक उडान भढ़ने जा रहा था तो दूसरा लेंड होने और कुछ सेकेंडों में सैकडो यात्रियों की जान पर बनाई इस घटना का वीडियो भी सामने आया है इसमें रन्वे पर एक विमान उतर रहा है वहीं उसके आगे दूसरा विमान उडान भढ़ता दिख रहा है दोनों विमानों का इस तरह से टेक आउफ और लेंडी करना बेहत खतरनाक साबित हो सकता था बीडिया रिपोर्ट की माने तो मुंबाई एरपोर्ट के रन्वे पर एयर इंडिया और इंडिको के विमान एक दूसरे के बेहत करीब आ गये थे वहीं इंडिको का विमान 5053 देवी अलिया बाई होल कर एयर पोर्ट यानि कि आईडियार से उडान भढ़ने के बाद 27 रन्वे पर उतर रहा था जबकि एयर इंडिया का विमान 657 तिरुवंतन पुरम अंतर राष्ट्रिय एयर पोर्ट यानि टी आर्वी के उडान भर रहा था मुंबाई एयर पोर्ट पर इस घटना का वीडियो सामने आया वीडियो सामने आते हैं शूशल मीडिया पर यह लगातर वाइरल भी हो रहा है और वीडियो में साफ पर पर देखा भी जा रहा है कि एयर पोर्ट के एक ही रन्वे पर एक समय पर दो विमान आ जाते हैं वीडियो देख में दिख रहा है कि एक विमान रन्वे पर लैडिनिंग कर रहा है तो दूसरा विमान के और आगे बढ़ रहा है शोशल मीडिया पर इस पतर है कि जम करके वीडियो पर कमेंट भी आ रही है वहीं एर इंडिया की फ्लाइट उडाने भरने के लिए रनवे पर तेजी से आगे बढ़ रही है वहीं पीछे इंडिको की फ्लाइट लैंड कर रही है हाला कि इंडिको की फ्लाइट जब तक एर इंडिया की विमान के करीब आजाती वह उडान भर चुकी थी और इस भटना के बाद इंडिको का बयान सामने आया है कि इंडिको के मुताबिक इंदोर की फ्लाइट 6E6053 को मुंबाई अर्पोर्ट पर ATC द्वारा लेंडिंग की मंजूरी दी गई थी पाइलेट इंकमांड ने अप्रोच और लेंडिंग जारी रखी और ATC के निर्देश का पालन किया इंडिको के के लिए यात्रियों की सुरक्षा सर्वो पर ली है हलाकि इस वीडियो में जिस तरीके से देखा जा रहा है वो साफ तोर पर दिखा रहा है कि किस तरीके से सेकडो यात्रियों की जान पर बनाई थी क्योंकि कुछ सेकेंडो का ये वीडियो कुछ पल में बहुत बड़ी बात कह जाता है और उस घटना कोई बारे में भी बताता है कि किस तरीके से यहाँ पर एक बड़ी धुर घटना हो सकती थी लेकिन बेरहाल सब सा कुशल है और कोईच भी घटना नहीं घट को